जयन मेरे पैरे साथ है दोस्तों आप लोगों की सभी की डिमांड पे ले गया है आज भाई बढ़ माला और बढ़ माला ऐसी चैप्टर किलास जो की आपके कोश्चन फशनी फशनी है देखो किसी स्रिप्ट में दो कोश्चन कभी तीन तो कभी ये कोश्चन संक्या चार देखो पहला कोश्चन इस तरह से बनता है अभी इसमें मैं आपको पढ़ाओंगा अलप्राण महाप्राण कैसे पैचाने सको सकोस कैसे पैचाने क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा गल्तिया होती है इसी के कोश्चन सब्वाद दिखाते हैं देखो सबसे पहले भासा की सब सब्वाद सबसे का है छोटी 3 कि धोनी है धोनी है ठीक है अगर कोश्चन आता है आएट कि हालएकं में सबसे चोटी क्या है तो भाता इस सबसे चोटी के वह zij ृओं है ठीक है जोनी को ही, पे चलते हैं, देखो, सबसे पहली वाग अब इसमें दूसरा कोशन है अब पूछेगा कि मुख रूप से बढ़ माला के कितने भेद है आला कि यह कोशन बहुत ही कम पूछेगा कि सभी को देखते पता हुता है स्वर और वेंजन मुख रूप से बढ़ माला के दो प्रकार है ठीक है न तो ऐसे इसमें को सभी को पता गंजन इसा नहीं होता जो बाकि सभी बेंजन है अब पोश्चन नम्बर जो इसमें important आता है वो देखो कि लेखन के आधार पर सोरो की संख्या 13 है ठीक है यह question लिख लो important है लेखन के आधार पर सोरो की संख्या 13 है ठीक है यह important है कि लेखन के आधार पर कितने सोरो की संख्या आए तो 13 है अब अब यही भात के हैं हम लेखन में मुख रूप से सोरो की संख्या कितनी होती है दूसरा question आपका आता है यहाँ पर बनता है कि मुख रूप से मुख रूप से शोरो की संख्या मुख रूप से सोरो की संख्या ठीक है तो मुख रूप से सोरो की संख्या बहुती है हमारी 11 मुख रूप से 11 होती है और अगर लेखन के आधार पर बात करें तो 13 होती है देखो और एक question important आता है अगर question मानों यह आगया आपका श्राब य यह क्या है अब यह सोर है या बेंजन या फिर यह क्या है क्या नहीं आयोगा या प्रियोग होता है इस तो ना तो आके नहें प्रियोग होता है आपको जो अभी ट्रिक्स बताऊंगा ना वो देखना इंपोर्टेंट है श्रा स्वर और वेंजन में दोनों में प्रियोग होता है ठीक है अब इसके बाद चलते हैं आगे हम लोग स्वर जानते हैं और वेंजन जानते कि कौन कौन से स्वर और वेंजन है ठीक है आगे इसको अब आगे बात करते हैं बहुत से चीज आपको पूछेगा इस सबसे पहले जानो स्वार और एक सेकिट कि है थीक है स्वर और में या कुस्कों चिक है तो यह मारी स्वर हो अ qt कि ति रखें मिएा हैं आपको पता रखें टेरह और मुप्रूपार तो फैंक यहां पी यहां पर किलियर बड़ी चोटू यह चोटा बड़ा तो सबको याद होगा है ना बड़ू कि रीड़ कि ए ए ए कि ओ सुरी एक बाला है यह ठी है और और आपका तर अं और आता है अहाँ ठीक है ना यह अब देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस से ग्यारा बारा तेरा लेखन के आधार पर हो गए आपके तेरा ठीक है और इसको मैंने का सोरो बेंजिम दोनों प्रियोग होता यह आने के वड़ याद रखना आप लोग अब इसके बात करते हैं जब पांच छे साथ आठ नो दस सोरी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा यह भी जुड़ता है ठीक है ना यह जो मुख रूप से हो गए आपके यह तो इसको हटाई दो यहां से कोई मतलब नहीं है यहां पर ठीक है इसको मैं आल रड़ी आपको बताई होंगे त्यारा तेरा और गयरा कैसे बोले जाते हैं अगर आप तक आप ना जान पाऊंगे तो इस किलास में अच्छे से जाने होंगे कि कि हाँ भी यह 11-13 हम लोग इस हिसाब से बोल ठीक है अब बेंजन की बाद करते हैं लोग दूसरा आपका टॉपिक आता है वेंजन देखो बेंजन अब का खा यह तो सब छोड़के ना का खा से जितना स्टार्ट होता है चात्रा गया तक वो सब हमारा क्या होता है यह बेंजन होता है यानि कि यहां पर लिख लो आप लोग का खा गा यहां से स्टार्ट होके हमारा यह कहा तक जाता है वही यह चात्रा गया ठीक है यहां तक हमारे होते हैं चात्रा गया इसमें इसमें या यह हमारे बागी है सब बनिगन मचेते हैं यानि कि जो वारे सुर हो गए वों 13 और 11 आप जाने को पर सब बनिगन को आता है अब बनिगन की बाद हो प्रस लिदिन अंगर जितना मैं पढ़ाता हूं इतना पढ़ादोगे तब भी आप उप्टिलुस कॉश्टेवल का आजाम आराम से क्वाविपाई कर जाओगे जोगए इस्पर्जेंजन इस्पर्जेंजन कितने होते हैं इस्पर्जेंजनों की संख्या पोच्छन लिगो इस फर्स बेंजनों की संक्या हमारी होते है 25 होती है कि सब्सक्राइब हुते है इस पर इंपटिस पर ही काम होता है हमारा किसमे अलप्राण और महाप्राण में अब देखो कितना मजाने वाला ठीक है इसको नोट कर लिया आप सभी ने किलास में सीखोगे आप जब मैं पढ़ाओंगा ना हिंदी चाहूं मैं कोई सामें सब्जेट पढ़ाओंगा वह आप सब सीखोगे और किस तरह से सीखोगे आप भी ज वैंजनों की संधे इसफ यह कि अपच्चिस होती है अब इसको आप जाना यह बड़ माना में स्कूचेगा इस एमारे जाता है अब घृ नहीं रहां आई लहात है आप पथा स contrat क्या है इसstat देख पता वांग्या आरग मेंगे दो आतने कील noi सगोस और अभोस यह भी दो होते हैं अलप्राण महाप्राण यह भी दो होते हैं अब इन दुछारों पर काम करेंगे अच्छे सबसे पहले काखा गागा जो 25 इस पर्शम उसकी एक ट्रिक है हमाई ट्रिक क्या है वहिए हमाई ट्रिक है कचट तब कचट तब कचट तब कचट तब यह अतिकतर लोग जान भी रहोंगे कचट तब यह हमाई ट्रिक है इस फर्स बेंजिनों की कचट तब पक्चेद हमारे यह हो गया ठीक है अब कचट तब में क्या देखो क यह रोग्या चा वो गया और फिर आप लोगा वी गभी टरों ताप अबचट अब चुटवा बढ़ों जिसको याद नहीं होता हुता न वह यहां अफ़्याद कर लेगा बहुत आसानी देखो कचट तब में इसकी ट्रिक बनाई है बहुती बेसिक ट्रिक है और आपको अच्छे से याद हो जाएगी अब इसमें देखो कितना बढ़िया मैं समझाओ कि अले प्राणों महाप्राण कैसे कहोगे कैसे पैचानों कि यूँ देखते हुगे पैचान जाओगे ठीक है का फिर मैं इसको समझाओगा ना तो आप लोग कन्फ्यूजन में रहोगे पिर का खा का घा अना ठीक है चा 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 जा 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 वहां ठीक है टा टा ठा डा रा लक्कनवाला दा ठीक है ना ता था दाधना ता था ता था दाधना पाफा भाभा मा पाफा वा भा मा ठीक है यह देखो इतनी चीज़ें आपके लिए मिली है अब इसमें से भी इसको हटा तो अभी मैं आपको अच्छे जिकाता हूं क्योंकि ये जुकाने क्रीक्स वर्ती ना एक ये सी क्लास है मैं सच बता धूं एक ही रहलो कि देखो किसी देख्ञोंकी Hem इसको नमबर देतु आप साइद दिख रहो होगा है इसको नमबर देतू के दूसरी धाग्रें कैंका यह तुसरी कायलम हो पहचानो तो कैसे पहचानों कि देखो halo दॉख है ifte 135 एक हो गया आपका 3 हो गया आपका और आपका हो गया 5 135 यानि कि 135 जो आप का एक होगा तीननंबर का होगा पांच नंबर का होगा इसको हम सब लोग क्या बोलेंगे वही अल प्रॉण अल्फ प्राण अलव प्राण वहैं जहने हमारे कौन से हैं एक तीन Пाँच यानि में जिह हमाले क्या होगे अलव प्राण कभी नहीं भुलोगे यानि का गावाली लाइन होगी अभी इसमे प्राण भी आ जाएंगे ठीक है और सभी अंतहस्त वेंजन आ जाएंगे पिलस इसमें अंताहस्त वेंजन आ जाएगे अनताश्त वेंजन आ यह ओगया आने प्राण होगा है complete दोखो अब आपका का गा गाड़ा चा जाट्रा यानि का चाटटब आपका जितना भी कच्षटब बाली लाएने पूरी यह तो आपके लप्राण हो गई पिर गाजाड़ा दावा यह भी आपके अलप्राण हो गए बागी के इंतास्ट बेंजन हो गए सभी सवर हमारे अलप्राण में आते हैं अब महाप्राण में आते हैं यह कोशन जब भी आता सभी confusion पड़ जाते हैं यह पता नहीं इसमें क्या है दो और चार दो और चार यह हमारे क्या हो गए सिंपल बात है यह हमारे लिखाएंगे ना तो सभी आप सीख जाओगे उस्म बेंजन और पिलस इसमें आपका आता है यह चीज आपके होगी महाप्राड अब महाप्राड दो चार वाले वर्ड होगे दो और चार वारे वर्ड अभी आपको याद करने पड़ेंगे कि एक तीम पांच वाले हमारे महाप्राड हो गए और दो चार वारे महाप्राड हो गए इसमें उस बेंजन आते हैं और इसमें अन्तास बेंजन अभी इसमें लिखा दूंगा अधिक्तर वेक्तिव को पता भी होगा क्योंब यह बेसिक चीज है ठीक है अब आगे चलते हैं इसका स्क्रेंस और ले लो पहले दो क्योंब यह बहुत ही इंपोर्टेंट है मेरी नजर्म भाईया है पूरी वर्ण वाला यही पर ठीक हुई है सगोस अगोस भी पताएंगे आपके लिए यही पर बतातेंगे इसमें ठीक है इसको मिटाते हैं ठीक है आज सब कुछ कंप्लिट करणा एक किलास में जब दे रहे किलास अच्छे से तो क्या ही मतलब है ना देखो अब वो तो मैं पताएंग गिया था एक दो तीन चार और पांच अब सगोस अगोस की बात करें हम भाईया तो अगोस सबसे पहले अगोस जानो एक और दो जो एक अबूल होगी और दो जोगी एक और दो एक और दो यह का वह यहांदे अघोस ठीक अना अगोस हो गये बारे थी जानी कि इस्तव क्या चाङता है उसम वेंजन, शुक है, और वह ऋ ऐसम भी सल करें एक दो तो वाली काव और खाव ली ईक और दो वाली इसमें हमा mixes आते हैं कि साथ साहा वाली को साथ साहा का नहीं आता है जा पना है इसIVE हाथ साह नहीं आता है इसमें हाथ नहीं आता है बहुत ही आपको सगोस झूढ़ना तो सगोस कैसे ढूंढ़ रख जो हमारे बचे बागी सबसिछ на 52 आ हमारे हो या सगोस सगोस वार्ड ठीक है ना सगोस अगोस सगोस महापराण अलपराण बहुत मुझते हैं आप सभी को बता यह चीज इसमें क्या आता है हमारे सभी सुवर लोग या रा ला वा फिलस अंतस्त वे लिगए या या रा ला वा फिक है इसी गू को बोलते हैं हम लोग अन्तस्त वेंजन कि है यहां पर शगोश आपका हुआ कंपलिट अब इसे करना आप प्रैक्टिस जो मैं बताया हूं कि एक दो तीन-चार-पांच यह तीन चार पांच होगे शगोज और एक दो होगे हमारे अगोज और जैसे तरह मैंने बताया था एक तीन पांच होगे अलपराण और दो चार होगे महापराण उसमें क्या-क्या जुड़ जाते हैं दूसरा रिश्ट्रा जो वर्ड है वो भी याद कर लो अच्छे नोट कर लो तो आज इसकी क्लास देखो कितना बड़िया कंप्लीट करता हूं मैं ठीक है अभी जो चीज आप अंकंप्लीट है भो भी बताता हूं ठीक है इतना आपको समझ माया है इस्क्रीन सोड़ ले लो चाहें तो और किलास कैसे लगी यह भी बताना लाश्ट मैंना अब बात करते हैं हम लोग आगे देखो अंतास्त वेंजन अंतास्त वेंजन कौन-कौन से होते हैं आप सभी बभी बताई चुका हूं मैं यह इंपोर्टेंट है प्लाल लिख लो वह पहला अंतास्त वेंजन हमारे कौन-कौन से हैं या राला वा या रा ला वा ठीक है यह हमारे हो गए अंतास्त वेंजन और अच्छा देखो या और वा को बोलते हैं अर्दस्वर या और वा इनको बोलते हैं लोग अर्दस्वर ठीक है ना अर्थ स्वर अर्थ स्वर बोलते हैं या और वा को बोलते हैं अर्थ स्वर और प्रिकंपित प्रिकंपित बोलते हैं आर को आर को बोलते हैं प्रिकंपित प्रिकंपित अब यह मत कहना सरी आपने पढ़ाया नहीं रा को बोलते हैं डारेट प्रिकंपित देखो रा रा बोलते तो रहा वहोगे हमारा प्रकम्पिट खराय कि कर लुए लुन्ट उता है लुन्थिट होता है लुन्थित हुट खां या आपके चारा बहुत है अब दूसरा हम बोलते हैं कि पर का उच श्वर किलास लंबी हो लेकिन किलास मज़ा आना चाहिए है ना सब कुछ complete होना चाहिए, मेरा नजरों में यह है शा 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 तीनों सा आ जाते हैं फरना सा इसमें आ जाता है ठीक है अब देखो बहुत चीज मैं आपको सिखा दूँगा बात में फिलाल उस में जिन कौन सोते हैं हमारे सा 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 हा ठीक है अब ये कौन किससे बोले जाता है ये सा हमारा बोले जाता है तीनों सा किससे बोले जाता है अगर question आ गया किससे बोले जाता है तालू से मूर्धा से तो जो ये वाला सत्कोड सत्कोड क्याना मूर्धा सत्कोड हमारी मूर्धा है बिलकुल मूर्धा ठीक है यह पोस्चन इसलिए है क्योंकि तीनों सा की अलग अलग तीनों सा अलग अलग टाइप से बोले जाते हैं यानि कि एक दंत से एक तालू से मूर्धा से इस चीज को बहुत इंपोर्टे टीक है पच्छा कि ना झासे रहेते बनके मिलाए ना शेंड़ गोह च्छे हलंगा चैम्हारा बनता इसी टीक है तरह हमारा किसे बनता है ता पर लगा अथा यह जरूर यह लगा था प्लस रा थीक ना आप लगा शोड़ी चोड़ी चीज जो यह पिजी गई थी और इसी को आपको याद करना ठीक ना जा और वहां अदो ग्या किसे बनता जा पिलस ठीक है अब इसमें किस पर लगा वही अलंथ तो हमारा लगा जा पर वो क्या करता ना एक्जामर जब पोशन देगा तो जा की जगा इस पर लगा देगा अलंथ तो आप लोग कंफूजन पढ़ जाओगी कि क्या लगा है कों सा सही करें ठीक है उस रा पर जैसे कि इसको पता ह अचाप लगा लें पश्ल終 Judith यह कि चर रहा है सब EPA संद्थ वाके अमें यह इंध होокой इस बलकार में आगे वह worked आपको पूरी वर्ड माला ही समाप्त आपकी होने बाली है यहां पर कि बढ़ आपको से छूटे गा ही नहीं आई से पड़ा रहा हूं इसलिए मैं इतने बड़ी हमें नोट्स बना रखें उस नोट्स से पड़ाओना मज़ा जाता है आच्छे आगे बढ़ते हैं आप फोचके दुधुडव Wonderful चौथ्या पुछतर बैसर ने कि कि के बैसर दुधु दुधुडवंजिन और yakए चीजबुद रुटी को Francis पूचके इस अर्ट भावर billion cents अव्य है आर्ट चोप संक्वीर में हुए तब ऑर करें По पांच में होता है . अनुस्वार . अनुस्वार कौन च्रवय वर्ड ? लगी हो एक हिस पर लगी हो वर्ड अनुस्वार होता है यह वर्ड हमारा अनुस्वार है ठीक है अनुनासिक कौन सा वर्ड होता है छटा है अनुनासिक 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 वर्ड कौन सा हमारा होता है जिस पर चंद्र बिंदू लगा हो वह हमारा होता है अनुनासिक यह अनुनासिक हो गया अनुस्वार हो मत्ता कि बिन्दी लगी हूं यह दोनी ऊंद्पन इंप को stage कि वस्टा से मुर्दा तालु दॉखे नाशिए कंट Exactly कुछ चूटेंगे जो बनते हैं वो मैं आपके और बता दूँगा बागी के इतने आकर आपने पड़े तो छूटेगा नहीं कुछ वीडियो में तब तक लिए थैंक्यू जाएं